एनवायरनमेंट की स्कैनिंग में आपके एक्सटर्नल और Iinternal factors का जायज़ा लेना होता है। अच्छा, external factors वो फैक्टर्स होते हैं जिनको कल आपकी कंपनी कंट्रोल नहीं कर सकती। Iinternal factors को कंट्रोल तो किया जा सकता है, लेकिन इसके बारे में जानना ज़रूरी है। यहाँ पर एक कीवर्ड मेंशन्ड है पेस्टल के नाम से। इसका हर लेटर नीचे दिए गए हुए external factors के हर पहले वर्ड के पहले लेटर को रिप्रेजेंट कर रहा है। ठीक है, ये आपको एग्जाम में याद करने में हेल्प कर सकता है। तो पहले देखते हैं पेस्टल के पी को, जो कि पॉलिटिकल कंडीशंस को ज़ाहिर कर रहा है। तो जो कंपनी किसी नए बिजनेस में ओवरऑल कदम रखना चाह रही है, उसके लिए ज़रूरी है जानना कि वो जिस मुल्क में ये कदम रखना चाह रही है बिज़नेस का, उसके सियासी हालात क्या हैं, क्योंकि सियासतदान जो हैं वो ओवरऑल पॉलिसीज़ डिफ़ाइन करते हैं। ठीक है, वो ट्रेड की पॉलिसीज़ हो गई या टैक्स की पॉलिसीज़ हो गई। तो अगर तो वहाँ के हालात जो है वो साजगार नहीं हैं या टैक्स रेट्स बहुत हाई हैं, तो फिर आप शायद बिज़नेस के लिए स्ट्रेटजी या ओवरऑल हिकमत अमली डिफरेंट रख रहे हो। ठीक है, फिर इक़्तिसादी हालात का भी पता होना ज़रूरी है। ठीक है, कि वहाँ पर कहीं ओवरऑल महंगाई इतनी ज़्यादा तो नहीं है कि जो प्रोडक्ट आप प्रोड्यूस कर रहे हैं कल को वो लोग ख़रीद ही नहीं पाएंगे, क्योंकि वहाँ पर महंगाई बहुत ज़्यादा है। फिर इसके अलावा सोशल कंडीशंस के बारे में भी जानना ज़रूरी है कि कस्टमर्स की वहाँ पर ज़रूरियात क्या हैं। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कोई फूड की कंपनी होती है, वो फ़र्ज़ करें किसी ऐसे इलाके में कोई बीफ की सर्विसेज, गोश्त की सर्विसेज दे रही हो बर्गर के अंदर, जो कि वहाँ के लोगों को पसंद ही ना हो, वो लोग चिकन को पसंद करते हों, तो इसके बारे में भी जानना ज़रूरी है। ठीक है, अब ये external factors को मैंने इसलिए कहा था कि कंट्रोल से बाहर है, क्योंकि ये देखें जितने भी फैक्टर्स हैं ये कंपनी खुद से नहीं इनको चेंज कर सकती। ठीक है, नेक्स्ट है टेक्नोलॉजी। टेक्नोलॉजी के बारे में भी जानना ज़रूरी है। जिस मुल्क में आप अपना बिज़नेस स्टार्ट करने जा रहे हैं वहाँ पर लोग टेक्नोलॉजी कैसे यूज़ करते हैं। फ़र्ज़ करें आप कोई प्रोडक्ट लॉन्च करने जा रहे हैं जो कि ओवरऑल किसी नई टेक्नोलॉजी पर बेस है, तो फिर तो ठीक है, लेकिन ये है कि वहाँ के लोग अगर पहले से ही उस नई टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हैं तो शायद फिर आपके लिए मसला हो। ठीक है, यहाँ पर एग्जांपल मैंने दी हुई थी कि जिस तरह हमारे पास पुराने वीडियो के कुछ टेप्स थे, उसको फिर बाद में डीवीडीज़ रिप्लेस कर गई। तो अगर कोई कंपनी है जो कि ऐसी कंपनी कंट्री के अंदर लॉन्च करने जा रही है जहाँ पर लोग पहले से डीवीडीज़ यूज़ करते हैं और आप वीएचएस टेप्स को ला के वहाँ पे लॉन्च करना चाह रहे हैं, तो वो बिल्कुल टोटल फेलियर होगा। अच्छा, फिर हमारे पास है एनवायरमेंटल के वहाँ के ओवरऑल वेदर की कंडीशंस क्या हैं। ठीक है, तो इसके बारे में भी जानना ज़रूरी है, क्योंकि मौसम भी जो है ओवरऑल एट टाइम्स फ़र्क डाल सकता है। ठीक है, देन there is legal. आपको ये भी पता होना चाहिए कि जिस तरह पाकिस्तान में पीटीए जो है वो टेलीकॉम सेक्टर का रेगुलेटर है, बैंक्स का रेगुलेटर स्टेट बैंक है। ठीक है, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान। तो उन केसेस में ये भी पता होना चाहिए कि जिस बिज़नेस में आप कदम रखने जा रहे हैं उस पर आपको लीगैलिटीज़ क्या होंगी, आपको पता होना चाहिए कि उसके लॉज क्या हैं। ऐसा तो ना हो कि कल आप लॉन्च कर लें और आप पर कोई रिस्ट्रिक्शंस आ रही हों और जिसको फिर बाद में आप कहें कि इसका मुझे पता नहीं था। तो आपने अपनी स्ट्रैटेजी भी अगेन उस लिहाज से बनानी है। लास्ट में एक एडिशनल पॉइंट लिखा हुआ मार्केट के बारे में कि आपको ये भी पता होना चाहिए कि ऐसी मार्केट में तो नहीं आप कदम रखने जा रहे जहाँ पर कोई एक बहुत बड़ी मोनोपोली है, ठीक है, कोई एक ही प्लेयर है जो वो बिज़नेस करता है उसी कैटेगरी के अंदर और वो किसी और को आने नहीं देता, या उसने ऑलरेडी इतनी बड़ी मार्केट कैप्चर कर ली है कि अगर आप वहाँ पर आ भी जाएँ तो आपके पैसे ज़ाया होने के बहुत चांसेस हैं, ठीक है। Then there are Iinternal factors. अब यहाँ पर ज़्यादातर वो फंक्शंस आते हैं जिसको कल आपकी कंपनी कंट्रोल कर सकती है कि अगर आपने एचआर की टीम में अगर ये इंश्योर करना है कि आपके पास स्किल्ड रिसोर्स हों, ट्रेंड रिसोर्स हों, क्वालिफाइड एम्प्लॉयज़ हों, तो वो आप ख़ुद से उसका क्राइटेरिया जो है वो सेट कर सकते हैं, ठीक है। अब ये वो सारी चीज़ें जो कि आपके बस में है, आपकी कंपनी इनमें चेंजेस ला के वो रिक्वायर्ड चीज़ें हासिल कर सकती है। Then there are financial resources, ठीक है, कंपनी के पास ओवरऑल कैश फ्लो होना ज़रूरी है, ठीक है, ताकि वो बाकियों के मुकाबले में अच्छा परफॉर्म कर पाए, क्योंकि पैसे या कैपिटल ज़्यादा होगा तो आप ओवरऑल आउट परफॉर्म कर सकते हैं अपने मुकाबले में बाकी कंपेटिटर्स को। Then there is customers. Customers भी आप ही के हाथ में, आप अगर उनकी अच्छी हैंडलिंग करेंगे, उनके ख्वाहिशात को पूरा करेंगे, उनकी रिक्वेस्ट को एंटरटेन करेंगे, उनकी कंप्लेंट्स को अच्छे तरीके से हैंडल करेंगे, तो वो बार बार आपके पास सर्विस लेने के लिए आ रहे होंगे या प्रोडक्ट्स लेने के लिए आ रहे होंगे, ठीक है। तो ये भी आपके हाथ में होता है। फिर ये भी आपके हाथ में होता है कि जो प्रोडक्ट या सर्विस आप देने जा रहे हो उसमें कस्टमर्स के लिए ओवरऑल वैल्यू ऐसी क्या है जिसको वो बार बार आके ले, ठीक है। तो ये भी आपके हाथ में। फिर टेक्नोलॉजी भी आपके हाथ में कि आप लेगेसी यानी पुराने सिस्टम्स तो नहीं यूज़ कर रहे, ठीक है। तो हर कोई कंपनी चाहती है कि उसके पास एडवांस्ड टेक्नोलॉजी हो ताकि वो अच्छे प्रोडक्ट्स और सर्विसेज प्रोड्यूस कर पाए, तो ये भी आपके हाथ में होता है। देन देयर इज़ सप्लायर्स, ठीक है, कि आपकी कंपनी जो है ओवरऑल एक इफ़ेक्टिव सप्लाई चेन को मैनेज कर रही हो कि अगर कोई प्रोडक्ट्स की मूवमेंट होनी है for instance from warehouse to other channels, जिसमें आप कह लें फ्रेंचाइजेज हो गए, रिटेल्स हो गए, ठीक है, आ, तो उन तक जो है वो रसाई टाइमली हो और अच्छे तरीके से हो। Then there is last point जिसमें फैसिलिटीज़ और इक्विपमेंट आते हैं, ठीक है। तो ये भी आपकी कंपनी के हाथ में होता है कि वो किस तरह की फैसिलिटीज़ जो है या अशिया जो है वो प्रोवाइड करती हैं facilities to the internal customer, जिसको हम एम्प्लॉयज़ कहते हैं, जिससे उनकी मोटिवेशन हो सकती है। तो ये वो तमाम Iinternal factors हैं। तो ये वो तमाम फैक्टर्स हैं जो कि एनवायरनमेंट की स्कैनिंग में आते हैं और इसको देखते हुए आपकी स्टडी जो है ना वो अलाइन होनी चाहिए।
आई होप आपको आज का ये टॉपिक बेहतर तरीके से समझ आया होगा। Similar sort of short videos को बेहतर तरीके से समझने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching this video.